नंदू, हॉस्पिटल के सामने खड़े होकर फूफू कर रहा है,
बीवी बीमार है, अंदर है।
क्या हुआ भाभी को?
वही औरतों वाली बीमारी।
तुम्हारी ये सिगरेट कितने की है?
खर्चा इतना हो। दस रुपए की
दस रुपए की। और जेब में कितनी पड़ी?
एक और है।
मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं, लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं है।
क्या बक रहा है?
ये देख, मौत लिखी है इस पे, मौत। और ये सैनिटरी पैड पे जिंदगी। हंस मत। दो सिगरेट के पैसे से भाभी को ऐसी खतरनाक बीमारी जो माहवारी के वक्त गंदा कपड़ा इस्तेमाल करने से हो सकती है, उससे बचा सकता है। और सिगरेट ना पीने से अपने आप को भी खतरनाक बीमारी से बचा सकता है। यानी कि मौत के पैसे से दो जिंदगी खरीद सकता है तू, एक अपनी और एक अपनी बीवी की। सोच अब हंस। हीरोगिरी ये पीने में नहीं है, ये देने में है।
हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। flame and citron एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और मैटिसन मिकेल्सन को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फ्लेमन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखन लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोधन करते हुए आठ साल बिताए। दानिश फिल्म और स्ट्रेनिल निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिशन द्वारा उत्पादित Lasse Brandon Herbig, Maden Kaufman, Stephen Studio, Raphael Stagel अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, स्टीवन स्टोगेड। छायांकन जॉग्रिय जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित। स्टैन मेडिनोन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था, क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था, क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की, जो एक अच्छे बनाम बुराई दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी। कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टेनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हेलेटर उन्हें एलिबोध लॉटर के हेटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का वापस जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और हेटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीक्वेंस के आदेश को जारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। Flame and Citron एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और मैड्स Mikkelsen को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में flame और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखन लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिश फेलिमन और स्टेनिल निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित, ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिसन द्वारा उत्पादित, Lasse Brandon Herbeck, Brandon Kaufman, Stephen Studio, Raphael Stagel। अभिनीत थेरिये लिडोन, Mads Mikkelsen, Stine Stengade। छायांकन जॉग्रिया जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित। स्टैन मेडिनोन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म, उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विषादता और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी।
कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टैनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हैंडलर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हेटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और एटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीक्वेंस के आदेश की तैयारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। Flame and Citron एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और Mads Mikkelsen को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फिल्मन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखक लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिश फ्लेमन और स्ट्रेनिल निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिशन द्वारा उत्पादित Lasse Brandon Herbig, Mads Kaufmann, Stephen Studio, Raphael Stagel. अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, Stine Stengade. छायांकन जॉग्रिया जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित स्टैन मेडिनॉन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी। कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाज़ी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टेनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हैंडलर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हेटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोर्ट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाज़ी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है, लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी एकल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बेड जॉनल और एटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीक्वेंस के आदेश की तैयारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। flame एंड स्ट्रॉन एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और मैड्स मिकेलसन को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फिल्मन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखक लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिश फिल्म और स्ट्रेनिल निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिशन द्वारा उत्पादित, Lasse Brandon Herbeck, Maden Kaufman, Stephen Studio, Raphael Stagel. अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, स्टीवन स्टेंगेड। छायांकन जॉर्गे जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित। स्टैन मेडिनोन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था, क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म, उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था, क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की, जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी। कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टेनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। जैक्सन ब्रेसी बैटन और जैगल के हैंडलर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हैटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोर्ट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और एटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीक्वेंस के आदेश की तैयारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। Flame and Citron एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और मैटिसन मिकेल्सन को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फ्लेमन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखक लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिश फेलिमन और स्टेनिल। निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित, ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिसन द्वारा उत्पादित, Lasse Brandon Herbeck, Brandon Kaufman, Stephen Studio, Raphael Stagl। अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, Stine Stengade। छायांकन जॉर्गे जोहनसन। उत्पादक कंपनियां निम्बस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित। स्टैन मेडिनॉन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की, जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी।
कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टैनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हैंडलर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हैटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोर्ट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और रेटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीक्वेंस के आदेश को जारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। Flame and Citron एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और Mads Mikkelsen को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फिल्मन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखक लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिश फिल्म और स्ट्रेनिल निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिशन द्वारा उत्पादित Lasse Brandon Herbeck, Maden Kaufman, Stephen Studio, Rafael Stengel. अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, Stine Stengade. छायांकन जॉग्रिया जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित स्टैन मेडिनॉन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी। कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टैनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हैंडलर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हैटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोर्ट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है, लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और रेटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं।
कि अब और हमले नहीं होंगे, क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सेंस के आदेश को जारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। flame and Citron एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है, जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और मैडसेन मिकेल्सन को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फिल्मन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखक लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिशीय फिल्म और स्ट्रेनिल निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिशन द्वारा उत्पादित Lasse Brandon Herbeck, Maden Kaufman, Stephen Studio, Rafael Stengel. अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, Stine Stengade. छायांकन जॉग्रिय जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित स्टैन मेडिनॉन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी।
बजट आठ पॉइंट छह मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म, उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की, जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विश्वास और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी। कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतरराष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टेनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बेट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है, कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। जैक्सन ब्रेसी, बैटन और जैगल के हेल्टर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हेटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोर्ट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है, लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और हेटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे के आदेश को जारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। Flame and Citron एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और मैड्स Mikkelsen को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फिल्मन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखन लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक एविलिकार पर शोधन करते हुए आठ साल बिताए।
दानिशीय फेलिमन और स्टेनिल। निर्देशन ओली क्रिश्चियन मेडिसन द्वारा लिखित ओली क्रिश्चियन मेडिसन, लेट्सी के एडिशन द्वारा उत्पादित Lasse Breden Heribek, Braden Coffeeman, Stephen Studio, Rafael Stegel. अभिनीति थेरियल इडोन, मैंडिस लेक्सन, स्टीवन स्टोगेड। छायांकन जॉग्रिय जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित स्टैन मेडिनोन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था, क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म, उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था, क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की, जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी। कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म।
की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टैनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कोरिया है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हैंडलर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हेटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और एटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे के आदेश की तैयारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। Flame and Citron एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नातीजी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और मैडिसन मिकेल्सन को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फिल्मन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडिसन ने सह-लेखन लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिशीय फेलिमन और स्टेनिल निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडिसन द्वारा लिखित ओली क्रिश्चियन मैडिसन, लेट्सी के एडिशन द्वारा उत्पादित Lasse Breden Herbeck, Mads Kaufmann, Stephen Studio, Rafael Stengel. अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, Stine Stengade. छायांकन जॉग्रिया जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित स्टैन मैडिनॉन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था।
उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी। कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टैनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हैंडलर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हैटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोर्ट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और एटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीएंस के आदेश की तैयारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। Flame and Citron एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और Mads Mikkelsen को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फिल्मन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखक लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिश फिल्म और स्ट्रेनिल निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिशन द्वारा उत्पादित, Lasse Brandon Herbeck, Maden Kaufman, Stephen Studio, Rafael Stengel. अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, Stine Stengade. छायांकन जॉग्रिया जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित स्टैन मेडिनॉन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की, जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी। कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टेनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हैंडलर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हैंडलर ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोर्ट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है, लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी एकल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैड जॉनल और एटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीक्वेंस के आदेश की तैयारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। Flame एंड स्ट्रॉन एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और मैटिसन मिकलसन को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फिल्मन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखक लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिशीय फिल्मन और स्ट्रेनिल निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिशन द्वारा उत्पादित Lasse Brandon Herbeck, Maden Kaufman, Stephen Studio, Raphael Stagel अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, स्टीवन स्टेंगेड। छायांकन जॉर्गे जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित। स्टैन मेडिनोन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की, जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी। कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टेनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हेलेटर उन्हें एलिबोध लॉटर के हेटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और रेटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीक्वेंस के आदेश को जारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। Flame एंड स्ट्रॉन एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और मैटिसन मिकेल्सन को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फ्लेमन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखक लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिश फेलिमन और स्टेनिल। निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित, ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिसन द्वारा उत्पादित, लॉसी ब्रेडन हेरबेक, Mads Kaufmann, Stephen Studio, Rafael Stengel. अभिनीत थेरियल इडोन, Mads Mikkelsen, Stine Stengade. छायांकन जॉग्रिया जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित स्टैन मेडिनोन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म, उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की, जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी।
कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टैनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हेल्टर उन्हें एलिबोध लॉटर के हेटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है, लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और रेटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीक्वेंस के आदेश की तैयारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। Flame and Citron एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और Mads Mikkelsen को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फिल्मन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखक लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिश फिल्म और स्ट्रेनिल निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिशन द्वारा उत्पादित Lasse Brandon Herbig, Maden Kaufman, Stephen Studio, Raphael Stagel। अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, Stine Stengade। छायांकन जॉग्रिया जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित स्टैन मेडिनॉन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपक्षेपित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चरित्र करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की, जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीन ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी। कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टेनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हैंडलर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हेटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोर्ट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है, लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी एकल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैड जॉनल और एटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीक्वेंस के आदेश को जारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। flame एंड स्ट्रॉन एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और मैड्स मिकेलसन को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फिल्मन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखक लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिश फिल्म और स्ट्रेनिल निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिशन द्वारा उत्पादित Lasse Brandon Herbeck, Maden Kaufman, Stephen Studio, Raphael Stagel. अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, स्टीवन स्टेंगेड। छायांकन जॉर्गे जोहसन। उत्पादक कंपनियां निबस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित। स्टेन मेडिनोन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था, क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म, उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था, क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की, जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विस्थापित और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी। कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टेनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हैंडलर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हैटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बैगर के हरमन सिबोर्ट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और एटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीक्वेंस के आदेश की तैयारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आपको लो और स्ट्रॉन मूवी के बारे में बताती हूँ। Flame एंड स्ट्रॉन एक दो हज़ार आठ की ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म है जिसे डेनिश निर्देशक ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा सह-लिखित और निर्देशित किया गया है। फिल्म ऐतिहासिक घटनाओं पर आधारित एक काल्पनिक खाता द्वितीय विश्व युद्ध में डेनमार्क के नाज़ी कब्जा के दौरान Thure Lindhardt और मैड्स Mikkelsen को दो डेनिश प्रतिरोधक आलिंगन सैनिकों के रूप में फ्लेमन और बारह साल की उम्र से ही इस जोड़े की कहानी से अवरोधित होकर मैडसेन ने सह-लेखक लार्सन के एनिसन के साथ मिलकर इसे बनाने के लिए ऐतिहासिक अभिलेखागार पर शोध करते हुए आठ साल बिताए। दानिश फेलिमन और स्टेनिल। निर्देशन ओली क्रिश्चियन मैडसेन द्वारा लिखित, ओली क्रिश्चियन मैडसेन, लेट्सी के एडिसन द्वारा उत्पादित, Lasse Brandon Herbeck, Mads Kaufmann, Stephen Studio, Raphael Stagl। अभिनीत Thure Lindhardt, Mads Mikkelsen, Stine Stengade। छायांकन जॉर्गे जोहनसन। उत्पादक कंपनियां निम्बस फिल्म, विस्पोर्ट फिल्म द्वारा वितरित। स्टैन मैडिसन। रिलीज करने की तिथि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार आठ। कार्यकारी समय एक सौ तीस मिनट। देश डेनमार्क, जर्मनी। बोली दानिशी जर्मनी। बजट आठ पॉइंट छः मिलियन। मेडिसन का प्रचार फेलिमन और स्टेनी की कहानी पर ध्यान आकर्षित करना था, क्योंकि उन्हें लगा कि उसे अपछेदित या गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया है। उस तारीख तक निर्मित सबसे महंगी डेनिश फिल्म, उसे जर्मनी कंपनियों द्वारा सह-निर्मित किया गया था, क्योंकि शुरू में डेनमार्क में फिल्म के निर्माण में कोई दिलचस्पी नहीं थी। नायक को नैतिक रूप से अस्पष्ट पात्रों के रूप में चित्रित करते हुए निर्देशक ने युद्ध को एक जटिल अनुभव के रूप में चित्रित करने की कोशिश की, जो एक अच्छे बनाम पुरानी दृष्टि से पार है। फिल्म नॉर्वे और फ्रांसीसी फिल्म अमरीने ऑफ स्टेनी से उधार ली गई दृश्य और कथानक सौंदर्य के साथ flame एंड स्टोनी भी प्यार, विश्वास और रिश्तों के भावनात्मक पहलुओं के विषयों की पड़ताल करता है। फिल्म को नकारात्मक समीक्षा के लिए अट्ठाईस मार्च दो हज़ार आठ को डेनमार्क में रिलीज़ किया गया था। उस वर्ष देश में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फिल्म ज़्यादातर अभिनेताओं के प्रदर्शन, नाटकीय शैली और युद्ध के चित्रण और इसकी नैतिक दुविधाओं के लिए प्रशंसा की गई थी।
कुछ आलोचकों द्वारा एक कला फिल्म मानी जाने वाली फिल्म की तुलना अनुकूल और नकारात्मक दोनों तरह से आम ऑफर सैन्य और अन्य युद्ध फिल्म की गई। इसने अपनी ऐतिहासिक सटीकता पर भी बहस छोड़ दी। इसके अतिरिक्त इसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों फिल्म पुरस्कारों के लिए नामांकित किया गया था। डेनमार्क पर नाजी आक्रमण के बाद सेट यह फिल्म हेगर स्टैनी प्रतिरोधक समूह के बेस्ट पांचर हीटर फीमेल के रूप में पहचानती है और उसका असली नाम कहकर उसका असली नाम कहकर उसे परेशान करती है। बैट उसका पीछा करता है और उसका सामना करता है, जिस पर वह कहती है कि वह स्टीम होम और कॉफी होम के बीच संदेश चलाने वाली एक कूरियर है। एक्शन ब्रेसी बैटन और जैगल के हैंडलर उन्हें एलिज़ाबेथ लॉटर के हैटल ग्रेविट और जर्मनी सेना खुफिया बेगर के हरमन सिबोर्ट सदस्य को मारने के लिए कहते हैं। बैट और जैगल इस पर बहस करते हैं क्योंकि वे नाजी प्रतिरोध की संभावना को कम करने के करने के लिए केवल डैनी को मारते हैं। बैटन ने निवासियों में सरकार के आदेश पर कार्य करने का दावा किया है। बैट रिप्टन को मारता है, लेकिन गैबर्ट और स्लेविन को मारने में विफल रहता है। जगल उनकी जगल उनकी पत्नी वर्डल और उनकी बेटी एलन अपनी कार में एन का जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि उनके पास पैसे की कमी है और ब्रैडल अपने रास्ते का पहुंच जाते हैं। बाद में बैट जॉनल और एटल को इंटरनेशनल ब्रेकिंग से मिलते हैं कि अब और हमले नहीं होंगे क्योंकि बड़े हमले के लिए उन्हें शांत की ज़रूरत है। वे सीक्वेंस के आदेश को जारी करते हैं। यह वीडियो यहीं समाप्त हो जाती है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।